Good morning all of you. आज की वीडियो में हम बात करेंगे प्रतिरक्षी की संरचना के बारे में या स्ट्रक्चर ऑफ एंटीबॉडीज के बारे में। बेसिकली फ्रेंड्स, एंटीबॉडीज़ के बारे में आप जानते होंगे कि एंटीबॉडीज़ क्या होती है। प्रोटीन की बनी हुई एक ऐसी स्ट्रक्चर होती है जो एंटीजन्स के विरुद्ध विरुद्ध बनती है। या कहने का मतलब क्या है, जो हमारे चारों ओर एनवायरनमेंट में जो बैक्टीरिया होते हैं उनसे लड़ने की जो क्षमता होती है उसको हम इम्यूनिटी बोलते हैं। और इम्यूनिटी का ही एक प्रकार होता है जिसे हम एंटीबॉडीज़ बोलते हैं। और एंटीबॉडीज़ क्या करती है, बाय एंटीजन्स को या पैथोजन्स को किल करने का काम करती है। आज के हम वीडियो में एंटीबॉडी के स्ट्रक्चर की बात करेंगे कि एंटीबॉडी का स्ट्रक्चर किस प्रकार से होता है। फ्रेंड्स, आपकी एनसीईआरटी में इस प्रकार का डायग्राम बना हुआ है, उसमें क्लियरली नहीं दिखाया गया है आप, तो हम इस वीडियो में उसके बारे में क्लियरली जानेंगे। तो एंटीबॉडीज, फ्रेंड्स एंटीबॉडीज की बात करें तो प्रतिरक्षी, सबसे पहले प्रतिरक्षी की बात करें तो कुछ वाई शेप की होती है। देखो आप देखने से ही लग रहा है, देखने से ही पता चल रहा है कि ये जो स्ट्रक्चर है वो किस तरह की दिख रही है फ्रेंड्स, वाई शेप यानी वाई आकार की। प्रतिरक्षी का आकार की बात करें तो प्रतिरक्षी वाई आकार की होती है, वाई शेप की होती है। ठीक है फ्रेंड्स, इसमें देखो आप दो भुजाएं होती है, एक ये वाली जो बड़ी है और एक छोटी वाली। तो हम बड़ी वाली को बोलते हैं बड़ी भुजा। जो बड़ी भुजा होती है आप सभी को पता है, जो बड़ा होगा तो उसका वेट भी ज़्यादा होगा, तो वेट ज़्यादा होगा तो मतलब यानी कि उसका भार ज़्यादा होगा। तो कह सकते हैं तो इसमें दो बड़ी भुजाएं, दो बड़ी भुजाएं और दो हल्की भुजाएं होती है। दो बड़ी भुजाएं, इस बड़ी भुजाएं तो इनका भार ज़्यादा होगा और हल्की भुजाएं क्योंकि ये छोटी है तो हल्की होगी, तो दो बड़ी भुजाएं और दो हल्की भुजाएं होती है। टोटल चार भुजाएं होती है, जिसमें से दो भारी और दो हल्की। हल्की भुजाएं की बात करें तो हल्की भुजा को एल भुजाएं बोलते हैं ना, जबकि भारी भुजाओं को एच भुजा बोलते हैं। भारी भुजाओं को एच भुजाएं और हल्की भुजाओं को एल भुजा बोलते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स अगर इनकी बात करें कि भारी भुजा और हल्की भुजा ये दोनों आपस में डबल एस से जुड़ी होती है। ये डबल एस क्या है फ्रेंड्स, बंद है, बॉन्ड। आप केमिस्ट्री में पढ़ते हो ना बॉन्ड, तो डबल एस का मतलब है डाइसल्फाइड बॉन्ड। तो ये प्रतिरक्षी के जो दोनों प्रतिरक्षी की जो दोनों भुजाएं होती है या प्रतिरक्षी की भुजाएं आपस में डाइसल्फाइड बंध द्वारा आपस में जुड़ी होती है। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद अगली बात करें तो ये जो इस प्रकार जो ये स्ट्रक्चर होती है इसके दो पार्ट होते हैं। एक ऐसा पार्ट जो बोल सकते हैं कि स्थिर रहता है, उसे बोलते हैं कांस्टेंट प्रोटीन, स्थिर भाग। स्थिर भाग का मतलब क्या है फ्रेंड्स कि ये जो स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर में जो ये, ये भुजा है इसमें कोई परिवर्तन नहीं आएगा, तो क्या बोलेंगे, कांस्टेंट रहेगी, यानी स्थिर भाग। और स्थिर भाग को हम एफ सी भाग कहते हैं, एफ सी भाग कहते हैं। और ये किससे जुड़ा होता है, सी डब्ल्यू ओ एच से। तो स्थिर भाग को एफ सी भाग कहते हैं और ये किससे जुड़ा होता है, सी डब्ल्यू ओ एच से। ये दोनों भाग स्थिर रहते हैं, इसलिए इनको एफ सी भाग जो सी डब्ल्यू एच से जुड़े होते हैं, और इसको क्या बोलते हैं, स्थिर भाग या कांस्टेंट प्रोटीन। इसके बाद फ्रेंड जो इसके सबसे शीर्ष पर भाग होते हैं, ये वाले जो सबसे शीर्ष पर भाग होते हैं फ्रेंड्स, जो सबसे शीर्ष पर भाग होते हैं ये होते हैं वेरिएबल प्रोटीन, यानी स्थिर अस्थिर भाग। क्या फ्रेंड्स, वेरिएबल प्रोटीन यानी अस्थिर प्रोटीन या अस्थिर भाग। अस्थिर भाग को क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, एफ ए बी भाग। एफ ए बी भाग जो किससे जुड़े होते हैं, एन एच टू से। किससे जुड़े होते हैं फ्रेंड्स, एन एच टू से। दोनों तरफ एन एच टू पाए जाते हैं स्थिर भाग के। स्थिर भाग को हम क्या बोलते हैं, एफ सॉरी अस्थिर भाग को हम क्या बोलते हैं, एफ ए बी भाग। एफ ए बी भाग जो एन एच टू से जुड़े होते हैं और कैसे होते हैं, वेरिएबल प्रोटीन, है ना, इस अस्थिर प्रोटीन या अस्थिर भाग। अस्थिर क्यों कहते हैं फ्रेंड्स, जैसे कि आपको ये स्ट्रक्चर दिख रही है फ्रेंड्स, तो ये जो भुजा है यानी जो ऐसे है, तो ये क्या है, जब बाहर से एंटीजन आएगा तो एंटीजन के लिए अपने शेप को बदलेगी, यानी एंटीजन बड़ा होगा तो ये जो शेप है ये बड़ी होगी और एंटीजन छोटा होगा तो ये शेप छोटी होगी। तो यानी एंटीजन्स के आकार या एंटीजन के शेप के अनुसार ये अपना शेप बदलेगी, तो ये कैसा होगा, स्थिर या अस्थिर। ये अस्थिर हो गया ना, तो इसको क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, अस्थिर भाग या वेरिएबल प्रोटीन, अस्थिर भाग बोलते हैं इसलिए, क्योंकि ये एंटीजन को पकड़ने का काम करती है तो अस्थिर भाग बोलते हैं, जो एफ ए बी बोलते हैं। और फ्रेंड्स ये ऐसे जब मूवमेंट करती है प्रति एंटीजन्स को या प्रतिजन को पकड़ने के लिए ये मूवमेंट करती है, तो ये जो बंद है यानी बॉन्ड है, यानी ये जहाँ से बैंड, बैंड है ना, बैंड जहाँ से मुड़ा हुआ भाग है ना बैंड, तो ये बैंड क्या क्रिया करता है, हिलता है। तो ये क्रिया करने या, या बैंड को क्या बोलते हैं, हिंज बैंड यानी कब्जे। हिंज बैंड यानी कब्जे का काम क्या होता है फ्रेंड्स कि ये भाग क्या करता है, प्रतिजन को पकड़ने में सहायता करता है, या प्रतिजन को पकड़ने बोल सकते हैं प्रतिरक्षी के ऐसे भाग जो कैसे होते हैं, लचीले होते हैं और प्रतिजन को पकड़ने में अपनी सहायता प्रदर्शित करते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं फ्रेंड्स, कब्जे या हिंज बॉन्ड कहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और जो सबसे शीर्ष भाग होते हैं ना, ये क्या करते हैं, प्रतिजन से क्रिया करते हैं, प्रतिजन से क्रिया करते हैं यानी प्रतिजन को पकड़ने का काम करते हैं। फ्रेंड्स आपको पता होगा antibody का जो ऐसा टर्मिनल होता है जो एंड प्रतिजन को पकड़ने का काम करता है, उसको हम क्या बोलते हैं, पैराटोप। तो इससे बोल सकते हैं ये क्या है फ्रेंड्स, पैराटोप है। सबसे टॉप, सबसे स्ट्रक्चर में सबसे टॉप पर है तो हम क्या बोलते हैं, पैराटोप।
क्या बोलते हैं फ्रेंड्स? पैराटोप। और इसका काम क्या होता है? एंटीजन को पकड़ने का काम इसका होता है। तो फ्रेंड्स आपको पता चल गया। शॉर्ट में हम वापस से देखते हैं, वाई शेप होती है, डबल डाइसल्फाइड बॉन्ड इसके मध्य पाए जाते हैं, दोनों भुजाओं के मध्य दो भुजाएं होती है, दो भारी दो हल्की भुजाएं। भारी भुजाओं को एच भुजाएं, हल्की भुजाओं को एल भुजाएं बोलते हैं। और भारी भुजाएं और हल्की भुजा आपस में डाइसल्फाइड बॉन्ड के द्वारा जुड़ी होती है। और इसके दो भाग होते हैं, स्थिर भाग और अस्थिर भाग। अस्थिर भाग एफसी भाग जो सी डब्ल्यू एच बोलते हैं, कांस्टेंट प्रोटीन, और एक अस्थिर भाग होता है वो एफ ए बी भाग, यानी अस्थिर भाग में वेरिएबल प्रोटीन एन एच टू से जुड़ा होता है। तो अस्थिर भाग एफ सी भाग और अस्थिर भाग एफ ए बी भाग होता है। ठीक है फ्रेंड्स, इसके बाद कब्जे और हिंज बॉन्ड यानी प्रतिरक्षी के ऐसे भाग जो कैसे होते हैं, लचीले होते हैं और प्रतिजन को पकड़ने के लिए क्रिया करते हैं, उनको क्या बोलते हैं, हिंज या कब्जे। फ्रेंड्स अगर आपको अच्छी लगी वीडियो तो फ्रेंड्स हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी नई नई जानकारी के लिए हमारे चैनल पर बने रहने के लिए बेल आइकन को ऑन कर दें और हमारी वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। Thank you friends.